महिलाओं के खलाफ अपराद पर अप्रदानमंत्री मोधी का बयान सामने आया है महिलाओं के खलाफ अपराद अक्षम में है यौन अपरादों पर फासी उम्रकैद की सजा महिलाओं पर अत्याचार करने वालों को सजा मिले ये कहना है प्रदानमंत्री मोधी का दोशियों की मदद करने वाले बचने नहीं चाहिए अब राधियों को बचाया नहीं जाना चाहिए मैं बहनों और बेटियों की पीडा को समझ रहा हूँ महिलाएं EFIR दर्च करवा सकती है एक बड़ी बात कही गए उनकी ओर से नारी गरिमा की रक्षा करना हमारा दायत्व है और महिलाएं EFIR दर्च करवा सकती है इसका कोई भी राज्य हो अपनी बहनों बेटियों की पीडा को उनके गुस्य को मैं समझ रहा हूँ पेज के हर राज्य नितिक दल से कहूँगा हर राज्य सरकार से कहूँगा कि महिलाओं के खिलाब अपरात अक्षम में पाप है जोशी कोई भी हो वो बचना नहीं चाहिए उसको किसी भी रूप में मदद करने वाले बचने नहीं चाहिए अस्पताल हो स्कूल हो सबतर हो या फिर पुलिस व्यवस्ता जिस भी स्तर पर लापरवाई होती है सब का हिसाब होना चाहिए उपर से नीचे तक मैंसे एकदम साब जाना चाहिए यह पाप अक्षम में है रे सरकारे आती रहेगी जाती रहेगी लेकिन जीवन की रक्षा और नारी गरीमा की रक्षा इस समाज के रुप में भी और सरकार के रुप में भी हम सब का बड़ा दाईत्व है साथ क्यों महिलाओं पर अप्त्याचार करने वालों को कड़ी से कड़ी सजा देने के लिए हमारी सरकार कानूनों को भी लगातार सक्त कर रही है आज इतनी बड़ी संग्याँ है तेश की बहनों बेट के यहाँ है इसलिए मैं विशे इस तोर पर आपको बताना चाहता हूँ पहले इस शिकायत आती थी कि समय पर F.I.R. नहीं होती सुनवाई नहीं होती मुकदमों में देर बहुत लगती है ऐसी अनेक अर्चनों को हमने भारतिये न्याय सहीता में दूर कर दिया है इसमें पूरा चप्टर महिलाओं और बच्चों के साथ होने वाले अत्याचार के समन में बनाया गया है अगर पीडित महिलाओं को ठाने नहीं जाना है तो वो गर बैठे E.F.I.R. दर्ज करा सकती है हमने ये भी पक्का किया है कि E.F.I.R. से आने के स्तर पर कोई टाल मटोलिया पिर छेड़ जाड़ नहीं कर पाएगा इसे तेजी से चांच करने और दोश्यों को कड़ी सजा मिलने में भी मदद मिलेगी काथियों नए कानूनों में नाबालिगों से हुए यह उन अपरादों पर फांसी और उम्र के तिस सजा का प्रावदान किया गया है प्रावदान किया जाएगा